भारत दुनिया में अरंडी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं अरंडी तेल का सबसे प्रमुख निर्यातक देश है। अरंडी तेल के वैश्विक निर्यात बाजार पर भारत का लगभग एकाधिकार बना हुआ है और कोई अन्य देश दूर दूर तक इसे चुनौती देने की स्थिति में नहीं है। भारत से प्रति वर्ष औसतन 6 लाख टन या इससे अधिक अरंडी तेल का निर्यात होता है। केवल 2022 में इसकी मात्रा 6 लाख टन से कुछ कम रही थी, जबकि 2021 में 7 लाख टन के करीब पहुंच गई थी। Solvent Extractors Association of India C द्वारा संकलित आंकड़ों के अनुसार कैलेंडर वर्ष 2023 की पूरी अवधि में यानी जनवरी से दिसंबर के दौरान देश से अरंडी तेल का कुल निर्यात बढ़कर छह लाख अठारह हजार चार सौ चौबीस टन पर पहुंच गया, जिससे आठ हजार छप्पन दशमलव एक छह करोड़ रुपए की शानदार आमदनी प्राप्त हुई। इसके मुकाबले वर्ष 2022 के दौरान भारत से आठ हजार पाँच सौ छह दशमलव सात सात करोड़ रुपए मूल्य के पाँच लाख बयासी हजार तीन सौ निन्यानवे टन अरंडी तेल का शिपमेंट किया गया था। उस समय इसका निर्यात ऑफर मूल्य काफी ऊंचा रहा था, जिससे मात्रा में कमी आने के बावजूद निर्यात आय में अच्छी बढ़ोतरी हुई थी। उससे पहले देश से वर्ष 2021 में सात हजार पाँच सौ छब्बीस दशमलव नौ चार करोड़ रुपए मूल्य के छह लाख नवासी हजार छह सौ छप्पन टन तथा वर्ष 2020 में पाँच हजार सात सौ बासठ दशमलव चार एक करोड़ रुपए मूल्य के छह लाख अट्ठावन हजार एक सौ चौदह टन अरंडी तेल का शिपमेंट किया गया था। अरंडी तेल का निर्यात बल्क एवं कंटेनर दोनों तरीकों से होता है। वर्ष 2023 के दौरान जनवरी में इक्यावन हजार पाँच सौ इक्कीस टन, फरवरी में सैंतालीस हजार तीन सौ चालीस टन, मार्च में सड़सठ हजार आठ सौ बानवे टन, अप्रैल में उनसठ हजार चार सौ बावन टन, मई में साठ हजार पाँच सौ सत्तावन टन, जून में बत्तीस हजार तीन सौ पैंतीस टन, जुलाई में सड़सठ हजार तीन सौ तिरानवे टन, अगस्त में छप्पन हजार चार सौ उनासी टन, सितंबर में उनचास हजार सात सौ सत्रह टन, अक्टूबर में सैंतालीस हजार चार सौ तिहत्तर टन, नवंबर में अड़तीस हजार बत्तीस टन तथा दिसंबर में चालीस हजार दो सौ तैंतीस टन अनुमानित अरंडी तेल का निर्यात किया गया। भारत में अरंडी का उत्पादन मुख्यतः गुजरात एवं राजस्थान में होता है, जबकि आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना सहित कुछ अन्य प्रांतों में भी इसकी थोड़ी बहुत पैदावार होती है। अरंडी तेल का सर्वाधिक निर्यात गुजरात से होता है, जहां अरंडी की नई फसल जनवरी से आनी शुरू होती है और इसलिए मई तक अरंडी तेल का भारी निर्यात होता है। Bureau report, Market Times TV.